Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं dr priyanka yadav और आज हम बात करने वाले हैं pregnancy के दौरान आपके पैरों में होने वाली ऐंठन के बारे में, यानी कि पाँव में जो cramps आते हैं, पाँव में जो चुसन होती है, उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। उसके कारण क्या-क्या हो सकते हैं और यदि आपको इस तरह की दिक्कत हो रही है तो उसके treatment में हम क्या-क्या कर सकते हैं, यदि ज़रूरत पड़े तो कौन सी मेडिसिन ले सकते हैं, और ये सारी डिटेल में हम डिस्कशन करने वाले हैं फ्रेंड, तो आखिरी तक जुड़े रहिएगा। यदि पहली बार Garbh Guru पे आए हैं, अभी तक Subscribe नहीं किया है चैनल को तो Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर ऐसे वीडियोस हम लाते रहेंगे। और वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलना है। तो चलिए शुरू करते हैं। pregnancy के दौरान पैरों में होने वाली ऐंठन का हम क्या-क्या उपचार करेंगे और किस तरह से ठीक करेंगे। पहले छः महीने में यानी कि पहले दो ट्राइमेस्टर में अराउंड 20 टू 30% केसेस में पैरों में cramps की दिक्कत रहती है लेडीज़ को, और थर्ड ट्राइमेस्टर में अराउंड 50% लेडीज़ को ये दिक्कत रहती है कि पाँव में cramps आते हैं। स्पेशली जब रात में सोने जाते तब सो नहीं पाते हैं, इतना ज़्यादा दर्द होता है पाँव में कि उसको बार बार नींद खुल जाती है। कभी-कभी पाँव में मसाज करने पर या फिर गर्म पानी में उसको सेक करने पर या पाँव में, अ, गर्म पानी में पाँव डूबे रखने पर थोड़ी सी पेन कम होती है तो नींद आ जाती है, लेकिन रात में स्पेशली नींद के टाइम पे दिक्कत ज़्यादा रहती है लेडीज़ को। तो उसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं? देखो, ज़्यादातर तकलीफ जैसे ही आपका थर्ड ट्राइमेस्टर शुरू होता है तब होता है। क्यों? क्योंकि थर्ड ट्राइमेस्टर शुरू होने पर आपके बच्चे का जो सिर होता है वो नीचे के भाग में आएगा और आपकी जो नसें रहती है, ब्लड सप्लाई की जो नसें रहती है उसके ऊपर प्रेशर आएगा, जिसके चलते उसके प्रेशर के चलते आपको पाँव में क्रैम्प शुरू हो जाते हैं। और ये cramps ऐसे रहते हैं क्योंकि बच्चे का जो प्रेशर है वो तो कांस्टेंट रहने वाला है, वो तो ऐसा नहीं थोड़ी देर चला जाएगा तो उसको थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिल जाएगा, नसों के ऐसा तो होगा नहीं। तो वो cramps की वहाँ पर सिवियरिटी दिन ब दिन बढ़ती जाएगी, क्योंकि वहाँ पर बच्चे का जो प्रेशर है वो भी बढ़ने वाला है, उसका वजन बढ़ने वाला है। दूसरा रीज़न होता है कि जैसे जैसे वहाँ पर आ, महीना बढ़ेगा आपका वजन भी बढ़ने वाला है, तो बढ़ते वजन के कारण आपके पाँव के ऊपर प्रेशर भी ज़्यादा आएगा और उस प्रेशर के चलते आपको पाँव में cramps की दिक्कत रह सकती है। तीसरी दिक्कत ये रहती है कि आपको आयरन की या फिर विटामिन डी की कमी है, तो यदि आयरन की कमी है, जैसे हीमोग्लोबिन कम है आपका या फेरिटिन लेवल कम है, तो भी पाँव में cramps आ सकते हैं। इसके अलावा स्पेशली सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम की कमी रहेगी तो पाँव में ऐंठन ज़्यादा आएगी। अब सोडियम पोटेशियम कहाँ से मिलेगा? वो आपको पालक में से मिलेगा, दूध में से मिलेगा, स्पेशली नारियल पानी में से मिलेगा, बनाना केले में से मिलेगा। यदि आप ये फ्रूट इंक्लूड करते हैं अपनी Diet में, डेली का एक बनाना खाते हैं तो पैरों में ऐंठन कम रहेगी, डेली का एक नारियल पानी पीते हैं उसको कभी दिक्कत नहीं आएगी।
और यदि बहुत ज़्यादा सीवियर केसेस होगा, नारियल पानी पी रहे, बनाना खा रहे, फिर भी आपको वहाँ पर बहुत सीवियर केसेस में दर्द हो रहा है तो डॉक्टर आपको सोडियम की टेबलेट भी देंगे, मेडिसिन सप्लीमेंट भी स्टार्ट करना पड़ता है। लेकिन वो सीवियर केस की बात है। यदि वहाँ पर आप केला खाने से या फिर आपको नारियल पानी पीने से ऐंठन कम हो जाती है तो वहाँ पर आपकी विटामिन डेफिशिएंसी ठीक हो जाती है, ऐसा मानते हैं हम। यदि आपको डिहाइड्रेशन रहता है, यानी कि दिन में आप पानी कम पीते हैं, तो पानी कम पीने की वजह से भी पाँव में क्रैम्प्स आते रहते हैं, तो आपको दिन में वहाँ पर 14 से 16 ग्लास तक पानी पीना चाहिए। और प्लेन पानी पीने के साथ कभी-कभी पानी में आपने थोड़ा सा ग्लूकोन डी मिला लिया, कभी नींबू शरबत बना के पी लिया, कभी कुछ डाल दिया, तो इस तरह से वेराइटी ऑफ ट्राई करेंगे पानी तो पानी भी आपको अच्छा लगेगा, प्यास भी लगेगी आपको और आपको डिहाइड्रेशन भी नहीं होगा। क्योंकि ज़्यादातर लड़कियां बोलती है कि मुझे पानी की प्यास ही नहीं लगती तो मैं कैसे पीऊँ, आपने जितने ग्लासेस बताए उतने तो मैं कभी पी ही नहीं सकती। तो यदि आप इस तरह से उसमें वेराइटी ट्राई करेंगे पानी में तो पानी अच्छा भी लगेगा और डिहाइड्रेशन की दिक्कत भी नहीं होगी। अब बात करते हैं उसके उपाय के बारे में, आपको क्या-क्या और उपाय करने चाहिए जिसके चलते आपको वहाँ पर ये ऐंठन की दिक्कत कम हो। तो जैसे हमने आगे बताया, आपको यहाँ पर मसाज करना है। पाँव में रात में थोड़ा सा ऑयल लीजिए, उसमें थोड़ा सा पानी डालिए। पानी और इसलिए हम मिक्स करवाते हैं क्योंकि अकेला ऑयल लेंगे तो उससे मसाज अच्छी तरह से नहीं होगा, उसका अब्जॉर्प्शन अच्छे से नहीं होगा। थोड़ा सा साथ में पानी डालने से मसाज आप अच्छे से कर सकते हैं। तो मसाज आपको ऊपर की तरफ पे करना है, ऐसे ऐसे मसाज आपको नहीं करना है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसे नहीं करना है। ऊपर की तरफ करेंगे तो नसें खुल जाएगी और वहाँ पर प्रेशर कम होगा, आपको वहाँ पे जो क्रैम्प्स आ रहे हैं वो भी कम होगा। मसाज कीजिए। दूसरा, यदि मसाज करते समय थोड़ा सा उसमें विक्स भी ले लेते हैं आप तो रात में जो ज़्यादा ऐंठन आती है उन केसेस में राहत मिल जाएगी आपको। दूसरा आप ये कर सकते हैं कि थोड़ा सा गर्म पानी लीजिए टब में, उसके अंदर थोड़ा सा सेंधा नमक डालिए, उसमें पाँव भिगो के आप बैठ सकते हैं। दूसरा, आप गर्म पानी से नहा भी सकते हैं। नहाते समय उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक डाल दीजिए तो सेंधा नमक वाले गुनगुने पानी से नहाने से भी आपको पाँव में ऐंठन कम होती है। दूसरा, मैंने जैसे बताया नारियल पानी डेली का एक पी लीजिए, डेली का एक बनाना खा लीजिए। यदि आपको बनाना से एलर्जी है या फिर आपको बनाना खाने से सर्दी हो जाती है, सीजनल चेंज की वजह से आप बनाना नहीं खा सकते हैं, तो नारियल पानी तो आप पी ही सकते हैं। दूसरा, वहाँ पर आप आयरन की और कैल्शियम की टेबलेट डेली लीजिए। कभी-कभी ये बोलते हैं कि मुझे टेबलेट अच्छी नहीं लगती है, मैं खान पान से सारे विटामिन ले लूँगी तो मैं टेबलेट नहीं ले रही, तो ये गलती मत कीजिए। डेली आयरन कैल्शियम जो प्रिस्क्राइब किया गया है वो लीजिए, जिससे आपकी बॉडी भी अच्छी बनी रहेगी, बच्चे का विकास भी अच्छे से होगा। तो ओवरऑल आपकी बॉडी की हेल्थ के लिए और आपके बच्चे की बॉडी की हेल्थ के लिए आपको आयरन और कैल्शियम डेली के तौर पे लेना ही चाहिए। तो इस तरह से आप अपने पाँव में जो ऐंठन हो रही है, जो पाँव में क्रैम्प्स हो रहा है, चुसन हो रही है, उसकी treatment कर सकते हैं। अभी इसमें से कुछ क्वेरी हो, आपको कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर आप हमें Instagram पे ज्वाइन कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर आपको क्यू एन ए लाइव सेशंस होते रहते हैं, जल्दी से आंसर मिल जाएंगे।
आप Garbh Guru चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। तो अभी तक Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, वीडियो लाइक एंड शेयर करना ना भूले। और चलिए आगे फिर इसी तरह से मिलते रहेंगे नए वीडियोस के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.